Actually, I want four. This
अस्सलाम वालेकुम, welcome back another vlog me kainat binamin from Australia. कैसे हैं आप सब? यकीनन आप ठीक होंगे, खुश होंगे और मज़े में होंगे। और अगर मज़े में नहीं है तो कोई बात नहीं, लाइफ है, अप्स एंड डाउन है, चलते रहते हैं। तो इसके साथ जनाब आपको साथ ही एडजस्ट करना है, कोई बात नहीं, इम्तिहान की जगह टेंशन नहीं लेनी। और अगर बिल्कुल ठीक ठाक है तो अल्हम्दुलिल्लाह करें, अल्लाह का शुक्र है। और बस जनाब व्लॉग को कर रहे हैं स्टार्ट, आपने देखना है पूरा, कहीं नहीं जाना। लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कर लें, इस चैनल को सपोर्ट करो, इसको आगे बढ़ाओ, इसको शेयर करो, <laughs> फ्रेंड्स एंड फैमिली में शेयर करें। तो जनाब व्लॉग का स्टार्ट हो गया। इंट्रो मैं अभी ले रही हूँ वो इसलिए कि व्लॉग जो है ना जनाब पहले मैं शूट कर लिया और वहाँ पर मैं इंट्रो लेना था, मैंने उसको प्रॉपर एंड करना था, लेकिन वो एंड नहीं हो सका। उसका रीज़न ये है कि जनाब व्लॉग में बस एक जो होता है ना कॉन्टेंट के जनाब चलो ये बन जाए, शूट हो जाए, तो जनाब बस मैं इसी कोशिश में थी कि ये शूट हो जाए और ना फिर बाद में आराम से करती हूँ, क्योंकि बस जल्दी जल्दी जो भी प्लान था वो ये था कि हस्बैंड के जो फ्रेंड हैं उनको लाहौरी स्टाइल के जनाब ये biryani और जनाब ये खाना था, साथ lamb karahi खाना था। और मैंने फिर बच्चों के साथ ये बर्गर बना लिए, साथ सूप बना लिया और एक कंप्लीट जो मैंने खाना जो ना रेडी कर ली। मैं कहा बच्चे बर्गर खाएंगे, साथ सूप पी लेंगे और उनको उनके फ्रेंड्स के लिए biryani और जनाब lamb karahi है जो कि मैं रेडी करके दे दूंगी। उनको बहुत पसंद आया था, पहले भी बनाया था, तो मैंने कहा चलें वो। और वो फिर एक प्रॉपर जो सर्विंग थी वो तो मैं आपको दिखा नहीं सकी क्योंकि वो सर्व नहीं हुआ था, वो इसी तरह पॉट्स में चला गया था। तो जनाब मैंने कहा यहाँ से थोड़ा सा आपको एक्सप्लेन कर देती हूँ, क्योंकि जब वो व्लॉग मैं बना रही थी बस उसमें मैं शूट कर रही थी खाना, मैंने कहा उम्मी हानी ने मेरी हेल्प की कि उम्मी हानी शूट करो, तो जनाब वो शूट हो रहा था लेकिन उसमें प्रॉपरली मैं उसको सर्व नहीं कर सकी। आप देखेंगे कि सर्व नहीं हुआ। तो चले चलते हैं ब्लॉग की तरफ, साथ रहें और खूब सारा प्यार दें, लाइक जरूर करें। लाइक ही नहीं कर रहे हो, लाइक क्यों नहीं कर रहे हो? नहीं अच्छा लग रहा <laughs> नहीं अच्छा लग रहा तो बताओ, तो कमेंट्स में बताइए अगर अच्छा नहीं लग रहा ब्लॉग तो क्या अच्छा लग रहा है वो बताएं, जो नहीं अच्छा लग रहा वो भी बताएं। कमेंट्स आपके लिए ओपन है, उसमें आप अपनी इजहार राय करें और बताएं। तो व्लॉग की तरफ चलते हैं और जनाब देखते हैं व्लॉग में यमी यमी खाना, मजेदार किस्म का, और रेसिपीज। Zinger burger है जो उसकी रेसिपी पहले भी मेरे चैनल पे है, मैं यहाँ पर इसको भी अटैच कर दूंगी, वो भी देखें। तो बस आपके साथ जो भी कंटेंट है वो मैं ले आती हूँ, शूट कर लेती हूँ। आपका काम है आगे इसको बढ़ाना और इसको ज्यादा सारा प्यार देना। तो चले चलते हैं व्लॉग की तरफ। टन टन। तो जनाब यहाँ पर फ्लावर की सेटिंग होने लगी है। फ्लावर की सेटिंग क्यों होने लगी जनाब? फ्लावर जो है ना हस्बैंड लेकर आए हैं, रेड रोज़ और वाइट रोज़ लेकर आए थे, इतने प्यारे लग रहे थे। और ये प्लांट लेकर आए थे, ये भी बहुत प्यारा लग रहा था। तो बस फिर उसके बाद उम्मे हानी ने इनकी कटिंग की, इनके स्टेम्स को इनको कट करके और ये प्यारा सा ब्यूटीफुल सा ना ये जनाब वास रेडी कर दिया जो कि डाइनिंग टेबल पे रखा है। अच्छा फ्लावर्स की ना बस मैं कहती हूँ नेचर को देख के तो बस दिल ही खुश हो जाता है, ऐसा लगता है कि बस क्या बोले, माशाल्लाह माशाल्लाह। वाइट फ्लावर्स को आप देखें, रोज़ीज़ को कितने को खूबसूरत लग रहे हैं। और मैं तो अल्लाह की कुदरत को देखती हूँ तो बस हैरान ही रह जाती हूँ, इतने प्यारे लग रहे हैं, जहाँ रखें वो खूबसूरती बढ़ा दी उस जगह की। टेबल पे रखे उसके बाद से जनाब एक ये स्टैम्प है, बहुत ही खूबसूरत है, सुबहान अल्लाह, मैं कहती हूँ बहुत ही खूबसूरत। और एक और वास है मैं जो कि मैंने कहा मैं रेडी करती हूँ, ये भी मैं आपके साथ दिखाती हूँ। बहुत ही प्यारे प्यारे फ्लावर्स लेकर आए थे और बस इनको देख देख के तो बस मेरा दिल खुश हो रहा था। <laughs> बड़े प्यारे, और जहाँ रखें उस जगह की खूबसूरती बढ़ जाए, सुबहान अल्लाह, बहुत ही प्यारे। तो जनाब ये दो वास रेडी किए मैंने और फिर उसके बाद से मैंने कहा मैं इनको एक को मैं कॉर्नर पर रखती हूँ उस साइड पर, एक को डाइनिंग टेबल पर रख देती हूँ रेड रोजेज़ वाले को। तो जनाब देखें कितने प्यारे हैं, अल्लाह की कुदरत है, माशाअल्लाह माशाअल्लाह। बस देखें और आप भी सुबहान अल्लाह कहें। कैंडल को जलाया और एक माहौल बना दिया हमने फिर इसके बाद से। <laughs> Candles, red and white roses, beautiful सा एनवायरनमेंट, बड़ा ही ज़बरदस्त लगने लगा। और उसके बाद से कॉर्नर और जान इसको ना चार चांद लग गए। ये देखिए कितना प्यारा लग रहा था। इधर मैंने कैंडल ऑन की थी, अभी दिन का टाइम था लेकिन मैंने कैंडल ऑन करके ना ज़रा एक मैंने कैप्चर करते हैं, प्यारा लगता है और आपको दिखाते हैं। तो जनाब उसके बाद से अब आप देखें इतनी हवड़ धवड़ जो होती है ना कामों की <laughs> वो देखें मैं मसाला बना लिया और उसके बाद से मैंने कहा चले मेरे जो उसमें ना व्लॉग पे है lamb karahi की रेसिपी, लाहौरी lamb karahi है जनाब ये। मैंने उसमें जनाब लहसुन अदरक टमाटर और ये डाल के और मैंने लाल मिर्च पीसी हुई और धनिया यानी कि ड्राई कोरिएंडर और ये सब डाल के जनाब अच्छे से मैंने इसको प्रेशर लगा लिया था। और जनाब बिल्कुल टेंडर हो गया था। टेंडर खाते हैं ज़्यादा कि बस ऐसे रोटी के निवाले से टूट जाए। और बाकी जनाब biryani की तैयारी हो रही थी, प्याज काट चुकी थी। अच्छा वो यखनी थी जो मैंने निकाली, वो बाउल में जो पड़ी ना ये यखनी है, बाहर से पानी नहीं डालना इसके अंदर। इसी की यखनी को मैंने निकाल के बाहर रख लिया था। गोश्त जब अच्छे से भून लूँगी ना फिर मैं उसमें डालूँगी। तो जनाब ये चिकन धो के रख लिया है biryani के लिए, प्याज काट लिया है, लहसुन जो है वो भी मैं कूट के डालूँगी, मशीन में नहीं मैंने करना, मैंने इसे हाथ से कूटना है और इसका जायका कुछ और ही बनता है, बहुत ही ज़बरदस्त। हाथ से कूटें बड़ा मज़ेदार बनता है। तो जनाब मैंने अच्छे से मसाला भून लिया और उसके अंदर ये बस सारा गोश्त चढ़ाना है ना, आपको पता है कैसे गोश्त चढ़ाना है। बस प्याज डाल दो, लहसुन अदरक डाल दो, रेड चिली पाउडर डाल दो, सोल्ट डाल दो, कोरिएंडर पाउडर एंड ये हल्दी डाल के अच्छे से टमाटर डाल के इनको जनाब भूनना है। और जनाब मैंने अच्छे से इसको भून लिया था क्योंकि ये मेरे पास टाइम कम था, चीज़ें बहुत ज़्यादा रेडी करनी थी, फिर भी मैंने आपके लिए शूट किया कि ये lahori karahi है, पंजाबी स्टाइल की, बड़ी मज़ेदार है। मैं यहाँ पर लिंक लास्ट पे दे दूँगी जो मैंने पहले बना के भी रखी हुई है, एग्जैक्टली वैसी ही बनी है ये, मेरे चैनल में तीन चार दफ़ा ये है। अच्छा जी ये प्रॉपर रेडी हो गया था और इसके अंदर जनाब मैंने सूखी मेथी डाली है, इसके अंदर मैंने बारीक बारीक अदरक कटा हुआ डाला, इसके अंदर मैंने धनिया डाला, ये गरम मसाला डाला।
फ़ाइनल जो इसकी लुक थी ना वो मैं अभी अभी आपको दिखा नहीं सकी, क्योंकि इसको मैंने जिस सर्फ में जिस पॉट में सर्व करके भेजना था ना बस उसमें डाला। और बहुत सारे काम जो थे ना इस लाइनअप थे पीछे कि जनाब ये ये करना है। <laughs> तो मैंने कहा चलें आपके साथ दिखाती हूँ। बड़ा यमी किस्म का ना लाहौरी स्टाइल की कढ़ाई बनी है, सिंपल से इंग्रेडिएंट के साथ कि मज़ा आ गया। और ये बिल्कुल से बस उम्मे हानी बेटी जो मेरी ना वो शूट कर रही थी, तो बस आप देखें और इसको अप्रिशिएट करें। और ये देखें, ये जो मैंने बाहर से पानी नहीं डाला था, जो गोश्त गला था जिस पानी में, बस वही यखनी इसमें डाल दी। और इसके अंदर ये देखें कितने के ज़बरदस्त लुक आई है कि मज़ा आ गया। तो ठीक है, lamb karahi हो गई है रेडी। और जनाब इसकी सर्विंग जब मैं पॉट में डालूंगी तो इस पर अदरक और हरी मिर्चें डाल के इसको मैं पॉट को बंद कर दूंगी। अब आ जाते हैं हम biryani की तरफ। अच्छा, biryani मुझे पर्सनली इतनी नहीं पसंद, मुझे पुलाव बहुत पसंद है, क्योंकि लाहौरी लोग हैं वो अगर देख रहे हैं तो इत्तेफाक करेंगे लाहौरियों को पुलाव बहुत पसंद है, biryani बहुत कम पसंद है। और जो मुझे चैनल पे मुसलसल देख रहे हैं उनको पता है कायनात प्याज को जल्दी फ्राई करने के लिए उसमें सॉल्ट ऐड कर देती है, जो कि मैंने कर दिया है। और इसमें मैंने थोड़ा सा सॉल्ट डाल दिया है। और जनाब इसके बाद इसमें घी जा रहा है और प्याज को हम करेंगे फ्राई। अच्छा, मैंने जो जितनी भी चीज़ें हैं ना, जो अदरक हो गया, लहसुन हो गया, वो मैंने हाथ से कूटा है, हाथ से कूट के फिर इसमें मैंने डाला है। तो जनाब ये पहले लहसुन ज़्यादा सारा कूट के डाला और अदरक। अच्छा, हम लाहौरी जो लोग हैं वो लहसुन अदरक का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा करते हैं, कोई बीटर वीटर नहीं होता इसके अंदर, कोई भी कड़वा कुड़वा नहीं होता। <laughs> ये बड़ा अच्छा टेस्ट देता है। अच्छा जी, पीछे चिकन को मैंने बॉयल किया था पानी डाल के, यहाँ मेरी बेटी ग्राइंड कर रही है, ये देखें ज़रा आप। अच्छा जी, सूप पीछे रेडी हो रहा है। सूप को मैंने चिकन को और पानी को डाल के और सॉल्ट डाल के ना उसको अच्छे से पकने रख दिया। यहाँ पर जो मैंने हाथ से कूटा हुआ है अदरक और ये डाला मैंने हल्का हल्का, मैंने प्याज को ना वो ज़्यादा नहीं लाल करना, इसको ना कलर जो हंडिया का ना बहुत तेज़ ही हो जाता है बस फिर। तो जनाब इसमें मैंने लहसुन डाल दिया अच्छा खासा, और इसमें मैंने जनाब ये दो किलो चिकन का जो है ना biryani वो बन रही है, ठीक हो गया ना। तो इसमें आप अच्छे से इसको फ्राई करें, बट आपको ध्यान ये रखना है कि प्याज बहुत ज़्यादा आपने ब्राउन नहीं करना और बहुत ज़्यादा पिंक भी नहीं, इतना सारा भी नहीं कर देना। टमाटर इसमें जाएंगे अच्छे खासे, इसमें जनाब टमाटर डाले हैं मैंने, और मेरे ख्याल से इसमें चार टमाटर बड़े साइज़ के जाएंगे, क्योंकि वो मस जो biryani है ना उसकी जो ग्रेवी होती है, मसाला होता है, ज़ाहिर है फिर वो सब तरफ चावलों में आना चाहिए। तो टमाटरों का इस्तेमाल इसमें अच्छा खासा किया। जैसे मैंने टमाटर डाले ना, साथ ही मैंने चिकन डाला, क्योंकि चिकन ना बस बहुत जल्दी गल जाता है। तो उसमें जैसे टमाटरों के पानी में मैंने बाहर से पानी ऐड नहीं किया। मेरी मेरी अब तकरीबन सारी कुकिंग में आप देखेंगे कि मैं पानी जो ऐड बहुत कम करती हूँ बाहर से, चीज़ों का पानी जो निकल रहा होता है ना मैं उसी में चीज़ों को पका रही होती हूँ। अच्छा, मैंने यहाँ biryani मसाला यूज़ किया है, और क्योंकि बहुत सारी चीज़ें जो थी ना मैं अभी कर रही थी, तो बस मेरा ये इमरजेंसी में मुझे एक तरह से कह लो ऑर्डर आया था, हस्बैंड कह रहे हैं कि एक biryani हमें बना दो, हम फ्रेंड्स ने गेट टुगेदर करनी है, तो चलो मेरी तरफ से biryani और lamb karahi चली जाएगी। तो जनाब ये टमाटर डाले ज़्यादा सारे, और इसमें जनाब हमने डाल दिया चिकन। अब जैसे ही टमाटर नरम पड़ेंगे ना, उसी तरह से टमाटरों के पानी में चिकन ने ज़बरदस्त सा टेंडर हो जाना, मज़ेदार किस्म का, और कोई बोटी टूटेगी नहीं, खुरेगी नहीं, कुछ नहीं होगा। चिकन अपनी मौजूदा हालत में रहेगा और गल जाएगा। <laughs> सही हो गया। तो इसको लगाते हैं लिड और बढ़ते हैं आगे। और जनाब सूप की तरफ ज़रा चलते हैं, क्योंकि ये देखें मेरे किचन की जो है ना तेज़ी में मेरे जो किचन को ना सारा मैस हुआ हुआ है, ये तो होता ही है, आपको पता है बहुत सारी चीज़ें हैं वो सब कर रही हूँ और साथ साथ मैंने कहा काम भी करें, साथ साथ आपको दिखाएँ। तो जनाब यहाँ पे चिकन को मैंने इस मशीन में, इसमें मैं अनियन को ब्रिक ब्रिक चॉप करना हूँ, हरी मिर्चें धनिया जो भी करना हो, इसमें मैंने चिकन को बारीक कर लेना। अच्छा मेरे बच्चे ना वेजिटेबल्स नहीं खाते और चिकन भी बहुत बारीक खाते हैं सूप के अंदर, सॉरी पीते हैं, मोटा मोटा चिकन भी उनको पसंद नहीं है। आप चाहें तो हाथ से उसको बारीक बारीक कर लें, मशीन के अंदर कोई ज़रूरत नहीं उसे गेड़े शेड़े देने की। मैंने तो उसका हलवा बना दिया <laughs> आपने नहीं बनाना, अगर आपका आपके बच्चे जैसे खाते हैं वैसे ही बनाएं। अच्छा जी, मैंने इसमें एक दो लहसुन की तुरी भी डाली थी और इसके अंदर मैंने एक लौंग भी डाल दिया था और मैंने उसमें चिकन को नमक डाल के बॉईल कर लिया था। सही हो गया ना। यहाँ पर biryani बड़ी ज़बरदस्त बन रही है, बड़े अच्छे बबल्स आ रहे हैं और बड़ा ही प्यारा मसाला बना है। और जनाब बड़ा ज़बरदस्त सा अच्छा सा ग्रेवी बनानी है, ज़्यादा सारे मसाले ज़्यादा सारा बनाना उसका, ताकि चावलों में अच्छा सा आए। तो जनाब यहाँ पर अभी हम क्या करने लगे, हम करने हैं चिकन को ऐड अच्छे से और इसमें चिकन ऐड हो जाएगा। और इसके बाद मैंने बच्चों से बड़ा पूछा कि चलो थोड़ी सी वेजी डाल दूँ, बच्चे कहते हैं ना जी। इसमें मैंने दो टेबल स्पून सोया सॉस डाले और जनाब इसमें मैंने विनीगर डाला है, थ्री मैंने इसमें विनीगर डाल दिया। ठीक हो गया जी। आपकी जितनी भी क्वांटिटी है ना आप सूप के मतलब उसी तरह डालेंगे। मेरी चैनल पे सूप की रेसिपी भी है, वो भी मैं इसमें ऐड कर दूँगी लिंक में, या मैं ऐसा करूँगी डिस्क्रिप्शन में ना डाल दूँगी, वो आप देख लीजिएगा। ब्लैक पेपर जो है अपने अकॉर्डिंग डालें और ज़बरदस्त सा ये जनाब रेडी हो जाएगा गरम गरम सूप बच्चों के साथ। जनाब अगर वेजी डालनी है तो वेजी को थोड़ा सा मैं फ्राई वैसे कर लेती होती हूँ, हल्का सा बस थोड़ा सा करके फिर मैं ऐड करती हूँ। अच्छा जी, यहाँ पर कॉर्नफ्लोर लेंगे, अब उसको गाढ़ा करने की बारी आ गई है। तो जनाब इसको हमने कॉर्नफ्लोर को अच्छा सा ना इसको बिल्कुल इसकी गुठलियाँ जो है ना निकाल देनी है। थोड़े से पानी में इसको अच्छे से घोल लेना है और घोल के बहुत थोड़े पानी में घोल के तो बस उसको जितना आपको थिक रखना है ना आप उसको उतना थिक रखें। अच्छा मैं जो है ना थिक जो है ना कम रखती हूँ ताकि वो पक पक के थिक हो तो वो ज़्यादा बेटर बेहतर है। मैं उसको बहुत ज़्यादा गाढ़ा नहीं कर देती है, बस यूँ बस हिले ही ना वो ना बस जम ही जाए अपनी उसके ऊपर <laughs> तो मैं इसको थिक कम करती हूँ। आपको जितना करना है ना आप उतना थिक कर लें। मेरे पीछे इस्माइल चीख रहा है, उसको प्लीज़ सॉरी आप लोगों को शायद अगर आवाज़ आए तो। बस बच्चों की छुट्टियाँ हैं और बच्चों ने घर में धूम मचाई हुई है, बस अपनी भागम दौड़। अच्छा जी, ये थिक जितना मैंने रखा है इसके बाद ये पकेगा खूब, क्योंकि ये बच्चों को शाम में पीना है तो इस वजह से मैंने इसको ना बस इतना ही किया। अच्छा इसके बाद मैं इसमें दो अंडे डाल दूँगी। अंडे आपको दो डालने, तीन डालने, चार डालने, उसके मुताबिक डालें। मैंने दो अंडे डाले, दो अंडे डालेंगे। इसको ज़्यादा बीट नहीं करना, बहुत ज़्यादा झाग बन जाएगी। झाग बन गई तो पूरे सूप के ऊपर सिर्फ झग झग आएगी। बस हल्का सा इसको करना है, कोई तेज़ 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 नहीं आपने मारना। बस मैंने बस उतना ही बीट किया था जितना मैंने वीडियो में शूट किया है। और इसको ज़्यादा ऊपर से रख के नहीं डालना, दरमियानी लेंथ में डालना है ताकि ये चिकन के साथ चिकन ही बन जाए बिल्कुल। ये बिल्कुल भी बने तो झाग बन जाएगी, बहुत ऊपर से रख के डालेंगे तो अच्छा, ऊपर से रख के नहीं डालना, बिल्कुल थोड़ा सा करीब करके पॉट के डालना है और थोड़ा मोटा मोटा डालना, बिल्कुल लंबी लाइन नहीं बना लेनी। ये देखें कोई झग नहीं बनी, कोई ऊपर कुछ नहीं आया, बिल्कुल ऐसे मैश हो गया साथ ही, जैसे जनाब इसके अंदर अंडे डले ही नहीं, गायब हो गए <laughs> रूपोश हो गए, अंडरग्राउंड हो गए, एकदम <laughs> अंडरग्राउंड हो गए, नज़र नहीं आ रहे इसके अंदर अंडे। तो जनाब ऐसे डालने के अंडरग्राउंड हो जाए, समझ ली ना अब आपने बात, बस यही थी बतानी आपको बात। इसके बाद जनाब आते हैं दोबारा biryani की तरफ, देख भी रहे हैं कि नहीं भाग गए हैं, देखते रहें प्लीज़। इसके बाद जनाब यहाँ पर दही डालेगी इसके अंदर, ये मैंने इसमें कह लें कि एक कप जो है ना दही डाला है। और इसके बाद से देखिए चिकन उसी तरह से है, चिकन कोई नहीं टूटा फूटा, ठीक है ना। इसके तो आ गया हमने अब क्या रखा जी, अब हम मैं भी बस वॉइस ओवर करते करते दिमाग घूम गया मेरा। <laughs> ये इसमें मैं अब चावलों को बॉईल करने लगी हूँ। <laughs> ये जब चावलों को बॉईल करना है तो उसमें आपने ये सारा सामान डालना है। देख लिया आपने सारा सामान, ये सारा सामान उसमें जाएगा, चावलों में जायका आएगा, इसमें थोड़ा सा नमक जाएगा, इसमें हरी मिर्च डालें और एक टुकड़ा सिनेमन का डाल दें, ज़ीरा डालें और फिर जनाब पानी जब गर्म हो जाए फिर उसमें आप चावल डालें। अच्छा वीडियो को जो शूट करते हैं ना आप, सच में जब वीडियो को शूट कर रही थी तो मैंने कहा उम्मे हानी ये वीडियो शूट कर लो, अगर आप कर सकते हो तो कर दो, नहीं तो बस मैं तो खाना पका रही हूँ <laughs> मेरा कंटेंट बने ना बने कोई मसला नहीं है। कहती मम्मा मैं मैं वीडियो शूट करूँगी, तो मैंने कहा चलें आप लोग भी देख लीजिएगा और मेरी भी वीडियो ऐसे बन जाती है। बच्चों की छुट्टियाँ हैं, मैं इतनी मसरूफ़ हूँ कि मेरे से ना अभी कोई इतना ज़्यादा ना व्लॉगिंग ऐसे हो नहीं रही एक्चुअली में ना, तो बस इस तरह का यही हिसाब। तो जनाब मैं क्या करती हूँ, नीचे पहले चावलों की एक लेयर बिछा दी है मैंने, ठीक है ना। उसके बाद से मैंने जनाब क्या किया, लेमन और चिकन ऊपर डाल के मैंने पुदीना काफ़ी ज़्यादा सारा डाला, इसमें हरी मिर्च भी जाएगी जो कि मैंने नहीं डाली, मुझे कहा गया जी हरी मिर्च नहीं डालनी इसमें, आपने कच्ची वाली, हमने कहा नहीं डालेंगे। फिर मैंने क्या किया, सारा का सारा सालन ऊपर डाल दिया मैंने, दो लेयरें ही लगाई हैं मैंने, क्योंकि बाद में इसको मिक्स ही होना है, ये देखिए आप, ठीक है ना। तो चावलों को तो कोई ऑयल नहीं लगा हुआ था, कुछ भी नहीं था, जो चिकन का ऑयल होता है ना बस वही था। मैंने सारा चिकन डाला और दो लेयर कर दिए, ठीक है ना, नीचे चावलों की लेयर, बीच में सालन की लेयर, और उसके बाद से फिर दोबारा ऊपर से चावलों की लेयर कर दी है, ठीक है ना। तो ये हो गया। तो अच्छा मुझे ना वैसे पुलाव ही पसंद है, अभी मैं वॉइस ओवर भी कर रही हूँ लेकिन मुझे पुलाव ही पसंद है। अच्छा जिसके बाद इसमें आपने दूध में आप कलर डाल दो, और कलर डाल के ना तो आपको लाल चावल करने लाल कर लो, अगर आपको ऑरेंज करने तो ऑरेंज कर लो। ये जनाब मैंने ऐसे किया है, तीन जगह डाल दिए, थोड़ा सा नहीं रह गया था कलर, नहीं खुरा है ना, मेल्ट नहीं हुआ, चलो कोई बात नहीं, आपने मेल्ट कर लेना, ठीक है। मुझे तो बहुत भागम दौड़ थी। इसके बाद से फॉइल लगा के चावलों को दिया हमने यहाँ पर दम, पीछे सूप कंप्लीट रेडी था। और इसके बाद अभी आते हैं, अच्छा बच्चे भी बीच में आज हमारे जो स्टाइलिश बने हुए थे, मम्मा आज अब हमें सूप और बर्गर, मैंने कहा चलो आज ये खाना रेडी होता है, कहते नहीं, मैंने कहा चलो फिर उनकी भी साथ मौजें लगवा देते हैं। तो बस उनकी मौजों के चक्कर में फिर हमने कहा चलें ठीक है, हम ना इसको दम की आंच पे रख के, ये देखें मैं रख रही हूँ दम की आंच पे <laughs> गौर से आंच को ऐसे देख रही हूँ।
इसके बाद आ जाते हैं जनाब चिकन zinger burger, जो कि इतने को मज़े बनते हैं, इतने को यमी बनते हैं कि मेरी फ्रेंड्स ने भी मुझसे रेसिपी ली है। उन्होंने कहा कायनात कमाल कर दिया भाई, आपके हाथ कहाँ हैं, हम चूम लें। <laughs> इसमें रेड चिली पाउडर जाएगा थोड़ा सा जनाब, ठीक है। ये बनने लगे हैं चार, एक मिनट, ये बनने लगे हैं सोलह चार और चार आठ बारह अठारह बर्गरों का ये सामान बन रहा है, ठीक है, एटीन बर्गर्स, ठीक हो गया। इसमें मैंने फ्रेश गार्लिक डाला है, इसमें मैंने नमक डाला है, काली मिर्च डाली है, इसमें रेड चिली पाउडर डाली, रेड चिली पाउडर नहीं डालना तो इसमें पेपरिका डाल दो, ठीक हो गया। ये जनाब मेरे और टू टेबल स्पून मैंने इसमें विनीगर डाला है और मैंने लेमन भी ऐड किया क्योंकि ये टेंडर कर देगा, जो आपका चिकन है उसको टेंडर कर देगा। नोट कर लिया आपने सब चीज़ें, ठीक है ना। रेड चिली की जगह आपने डाल देना पेपरिका अगर आपको स्पाइस नहीं करना, वैसे इतना स्पाइस होगा ही नहीं, बहुत बहुत ही ज़बरदस्त। इसमें दूध की मैरिनेशन है, पानी नहीं जाना इसके अंदर। दूध के अंदर आपने चिकन को जितना हो सके आपने डिप करके रखना है, चाहे दो घंटे रखें, ओवरनाइट रखें, जैसे भी आपको जितना आपके पास टाइम है ना, आपने इसको ओवर ओवरनाइट करना तो ओवरनाइट कर लें, चिकन को डिप करके रखें। तो जनाब बस इसके बाद से मैंने थोड़ा सा सॉल्ट इसमें ऐड किया था और कि मुझे लगा था क्योंकि ये सारी मैरिनेशन सिर्फ चिकन की है, ठीक है। और इससे पहले कि हम उस तरफ दोबारा जाते हैं, यहाँ पर दोबारा हमें जनाब चावलों को मिक्स करने का टाइम आ गया था, दम हमें अब खोलना था क्योंकि बस हस्बैंड को ये लेके जाने थे, तो हमने कहा पहले सबसे पहले उनको कर देते हैं फ्री। तो जनाब यहाँ पर अब मैं कर रही हूँ मिक्स। ये बड़े ज़बरदस्त सा कलर आ गया था, बहुत ही प्यारा, बड़े ज़बरदस्त लग रहा था और बहुत ही जो है ना इसकी खुशबू बहुत अच्छी थी, बहुत ही ज़बरदस्त। आपने ज़रूर ट्राई करनी है, बड़े सिंपल से इंग्रेडिएंट के साथ बनती है, बड़ी मज़ेदार सी लगी। तो जनाब ये अब हम सर्व नहीं कर रहे हैं, हम इसको इसी तरह दे रहे हैं। आप ये फाइनल लुक देख लें, इसके बाद आपको देखने को नहीं मिलेगी ये। <laughs> तो जनाब यहाँ पर अब चिकन को हम कर देंगे इसके अंदर मैरिनेट। और मैरिनेशन जब हम इस चिकन की जो लिक्विड बन गया ना, इसमें हमने सारा चिकन डाल देना। अच्छा, मैंने पहले ही ना जो बर्गरों के अंदर जो लगाने वाले साइज़ है ना, वो मैंने कट कर लिए हैं चिकन को, और चिकन कट करके मैंने इसमें डिप किया। अच्छा, कुछ मेरे पास ना लंबे बर्गर हैं और कुछ मेरे पास गोल बर्गर है। अब बच्चे भी तो देखें ना, डिज़ाइन वाले हैं, अब अब क्या करें, बच्चे भी तो माँ बाप को ना इम्तिहान लेते हैं। <laughs> मुझे कहते हैं हमने लंबे वाले भी खाने हैं, गोल वाले भी। <laughs> तो मैंने इसको मैरिनेट कर दिया यहाँ पर। और मैरिनेट करने के बाद आपने क्या करना है, मैंने काफ़ी देर मैरिनेट किया। उसके बाद से जनाब अब ये फ्लावर लिया, फ्लावर लेके इसको जनाब आपने अच्छे से कोटिंग कर लेनी है। इसको दबा दबा के इसको बस चिकन पे ऐसी कोटिंग करनी है कि बस इसका हशर नशर करना है। और इसके बाद आपने पानी का रखना है, कटोरा पास प्याला रखना है पानी का, उसके अंदर इस बेचारे को ना वो डुबकी देनी है आपने, ठीक है, जो कि मैं अभी देने वाली हूँ। अब ये सीन आ जाए तो बस उसके बाद मैं आपको दिखाती हूँ। इसके अंदर पानी में इसकी देनी डुबकी दे दो भाई, ये हुई डुबकी, एक हल्की सी डुबकी दी और दोबारा से आपने चिकन को क्या करना है, दोबारा से इसके ऊपर कोटिंग करनी है। बस ये कोटिंग के अंदर अच्छा मैंने क्या किया, वो शूट नहीं हुआ। कोटिंग के तो मैंने नमक डाला थोड़ा सा, थोड़ी सी काली मिर्च डाली मैंने इसके अंदर नम और फ्लावर के अंदर, ठीक है ना, वो मेरे से भी शूट नहीं हुआ। तो वो जनाब मैं ना आपको यहाँ पर ना लिंक डिस्क्रिप्शन में दे ही दूँगी जो zinger burger की जो बिल्कुल इत्मीनान से मैंने बनाए थे ना उनकी। तो जनाब ये यहाँ पर ये कोटिंग करके बस आपने इसी तरह करना है। पहले आपने फ्लावर में कोट करना, उसके बाद आपने पानी में डिप करना, फिर दोबारा फ्लावर में कोट करना, फिर आपने इसको डीप फ्राई कर लेना। ठीक हो गया जी। तो चलें अभी आ गया सूप। सूप की प्रेजेंटेशन हमने कर ली थी और ये देखें ज़रा, क्योंकि बच्चे ना मेरे गरम गरम चीज़ें खाते हैं एक्चुअली में, क्या मैं बताऊँ ना, मैं सारा कुछ बना के रख दूँ ना फिर वो कहते हैं मम्मा ठंडा हो गया। तो जनाब यहाँ पर मैंने अभी सूप और ये बच्चों की चीज़ें रख दी थी, साथ मैंने सारे सॉस रख दिए थे। और उसके बाद से जनाब यहाँ पर बर्गर को मैंने कहा थोड़ा सा असेंबल करके दिखाने की कोशिश करती हूँ। बच्चे, चारों बच्चे जो थे उन्होंने कहा जी different different coating sorry sauce चाहिए, किसी को बारबेक्यू मस्टर्ड चाहिए, किसी को मायोनीज़ के साथ चाहिए। ये चिकन जो बर्गर है इसके साथ ये रेडी हो गया, पता नहीं उल्टा पुल्टा ऊपर ऊपर वाला भी नीचे लग गया, नीचे वाला भी ऊपर, पर ये फाइनल है। तो जनाब ये बन गए हैं, साथ किसी को केचप और बारबेक्यू चाहिए था तो ये zinger burger, किसी को चीज़ और डबल चीज़, अल्लाह ही जानता है, बस बहरहाल मैंने बना लिए। ये देखिए बहुत ही प्यारा, बहुत ही ज़बरदस्त लग रहा है, अच्छा यमी, बहुत ही मज़ेदार बना था, बहुत ही अच्छा। ये बच्चों का रिव्यू है, मेरा रिव्यू नहीं है। मैंने बर्गर नहीं टेस्ट किया था क्योंकि मैंने तो खाना खाना था। बच्चे कहते हैं जी बहुत ही यम बना था। यहाँ पर चार सॉस लग रही हैं और जनाब ये और साथ चीज़ है, बारबेक्यू हो गई, मायोनीज़ हो गई और जनाब केचप हो गया, ऊपर चिकन का पीस हो गया, डबल चीज़ हो गया। डबल चीज़ ये वाला जो है ना, ये मुझे याद आ गया, ये है था इस्मा इब्राहिम इस्माइल का। तो जनाब कैसा लगा अब आपको ये व्लॉग? अनाया का तो बर्गर बड़ा मज़ेदार लग रहा है। बच्चों से रिव्यू लेने, क्योंकि बच्चों को घर में बर्गर खिलाना ना नामुमकिन है, क्योंकि बच्चों को बाहर के बर्गर ही अच्छे लगते हैं। तो बस मैं रायता बना रही थी, साथ साथ biryani के साथ देना था उनको। आपको कैसा लगा ये व्लॉग आपने ज़रूर बताना है, दुआओं में याद रखना है, हंसते मुस्कुराते रहा करें, पॉजिटिव रहा करें, पेरेंट्स को बहुत ज़्यादा प्यार करें। फिर मिलूँगी, टेक केयर, अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।